मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक है फ्लावर्स। आज हम step by step flowers बनाना सीखेंगे। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं ट्यूलिप। ट्यूलिप को बनाने के लिए जो फर्स्ट स्टेप है उसमें आप देख रहे होंगे कि यहाँ पे मैंने एक यू शेप में एक शेप ड्रॉ की है। तो सबसे पहले आपको एक यू शेप में या ये कहिए कि you alphabet को ड्रॉ करना है। उसके नीचे मैंने उसकी ये स्टेम बनाई है। तो सेकंड स्टेप इज़ अब जो हमने ये यू शेप बनाई है, अब इसकी जो एक हम सेंटर लाइन लेंगे यहाँ से यहाँ, ठीक है। जैसे फर्स्ट स्टेप में बताती हूँ, ये यू शेप और दैट is centre line जो इससे थोड़ी बाहर होगी। अब इस सेंटर लाइन से डॉट डॉट करते हुए हम इस लाइन को ज्वाइन करेंगे और जब ये लाइन ज्वाइंट हो जाएगी, ये देखिए ऐसे, आप यहाँ से इस लाइन से डॉट डॉट करते हुए हम यहाँ पर ज्वाइन करेंगे, ठीक है। ये टू पेटल्स हमारी तैयार हो गई हैं। अब हमारी सेंटर लाइन में ही ये यहाँ से हम एक वी शेप में एक पेटल ये हमारी कंप्लीट हो गई और यहाँ पे हमारी पीछे की छोटी छोटी वो पेटल, ऐसे हम इसको कंप्लीट करेंगे। तो ये बहुत इजी है, आप जब बनाएंगे तो आपको इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। थर्ड स्टेप इज़, आपने देखा कि वही हमने सेंटर लाइन ली, फिर इस सेंटर लाइन से डॉट डॉट करते हुए हम इस लाइन को मिलाया और इस लाइन से यहाँ पर मिलाया, फिर बीच में हमने थ्री पेटल्स और ऐड कर दी, ये इसकी स्टेम, और अब हम इसमें इसकी लीफ को भी ड्रॉ कर दिया है। इसके बाद आता है हमारा final fourth step. Fourth step में हमने, आप देख रहे हो बच्चों, मैंने इसमें थोड़ा सा लाइट पिंक कलर किया है। आप जो भी कलर करना चाहे वो कर सकते हैं, pencil colour, sketch colour, crayon, oil pastel, जैसा मैं आपको बार बार कहती हूँ, जो आपके पास घर में अवेलेबल है आप वो कलर इसमें कीजिए। तो ये लाइट ग्रीन मैंने इसकी लीफ और स्टेम में किया है और इसकी पेटल्स को मैंने लाइट पिंक बनाया और फिर स्केच पेन से उसको आउटलाइन कर दिया है। तो बच्चों, आपको अपनी drawing कॉपी में पेंसिल वाला भी बनाना है और कलर वाला भी बनाना है। मतलब लाइक वन पेज पे आप one side you will make by pencil and one side you will make by colour. अब नेक्स्ट हमारा फ्लावर है रोज़।
रोज़। अब हम रोज़ को कैसे स्टेप बाय स्टेप बनाते हैं ये सीखेंगे। तो रोज़ का जो फर्स्ट स्टेप है, फर्स्ट स्टेप रोज़, ये देखिए मैंने एक स्पायरल लाइन बनाई है, ठीक है, स्पायरल लाइन। और स्पायरल लाइन जहाँ पे एंड हो रही है, लाइक यहाँ पे एंड हो रही है, तो यहाँ से हमने इसको नीचे लाइन ड्रॉ कर दी है और एक लाइन यहाँ ड्रॉ कर दी है, ठीक है। That is first step of rose. उसके बाद हमारा नेक्स्ट स्टेप आता है रोज़ का। ये देखिए फर्स्ट स्टेप हमने पहले यहाँ पे ट्राई किया स्पायरल लाइन, ये दो लाइन तक हमने कंप्लीट किया था यहाँ पे, ठीक है। अब जो स्पायरल लाइन हमने की थी उसकी इस लाइन जहाँ से हमने स्टार्ट किया था, ये देखिए इस लाइन से इस लाइन तक हमें एक यू शेप बनानी है, एक you draw करना है, ठीक है। तो ये इस लाइन से और हमारे स्पायरल तक, और बीच में जहाँ हमारा स्पायरल जॉइन नहीं कर रहा है वहाँ पे भी हमें एक लाइन देंगे, बस इतनी, ठीक है। That is second step. उसके बाद बच्चों आता है हमारा थर्ड स्टेप। थर्ड स्टेप में आप देख रहे होंगे ऑलमोस्ट मैंने ये फ्लावर जो है कंप्लीट कर दिया। तो कंप्लीट कैसे कर दिया, देखिए मैं आपको सेकंड स्टेप पे लेके चलती हूँ। हमने ये दो लाइन ड्रॉ की और यू शेप बनाई। अब इसकी भी आप मान लीजिए ये वाली लाइन एक सेंटर लाइन लेके चलेंगे, यहाँ से हमने डॉट डॉट करके इस लाइन को ओवरलैप करते हुए एक पेटल यहाँ बनाया, ठीक है। फिर हम इस लाइन को इरेज कर देंगे। तो हमें डॉट डॉट करके ही बनानी है क्योंकि उससे शेप हमारी एक्यूरेट आ जाती है और जब हमें इरेज करना हो तो इरेज भी हम लोग उसको ईजिली कर लेते हैं, नहीं तो हमारी शीट पे मार्क्स आ जाते हैं, फिर वो ब्लैक ब्लैक हो जाती है और अच्छा नहीं लगता। तो ये देखिए मैंने यहाँ से डॉट करके ये पेटल ड्रॉ की है और एक पेटल हमने यहाँ पे ड्रॉ किया है, ठीक है। और ये जो लाइन नीचे तक आ रही थी उसको हमने इसके अंदर से रेज कर दिया है। फिर उसके बाद आप देख रहे होंगे कि थर्ड स्टेप में ये थ्री हमने पेटल्स बनाए जो रोज़ के नीचे होती हैं, और रोज़ में ये जो इसकी स्टेम है ऊपर से थोड़ी ब्रॉड होती है और नीचे नैरो होती है, ठीक है, क्योंकि बर्ड का नीचे का पार्ट है। उसके बाद पेटल्स लीफ की बारी आती है। लीफ थोड़ा सा सर्कल फॉर्म में गोलाई लिए हुए होती हैं और छोटी होती हैं, ठीक है, रोज़ लीफ। और जैसा कि आपने देखा होगा फ्लावर में छोटे-छोटे कांटे भी होते हैं, तो हमने वो भी ड्रॉ किए हैं। अब फोर्थ स्टेप हमारा जो ये कंप्लीट फ्लावर है, उसके बाद आती है कलरिंग की बारी। मैं ये क्रेयॉन पेस्टल कलर कर रही हूँ, आप कोई भी कलर कीजिए जो आपके पास है। तो रेड, मैं अपने रोज़ को रेड बना रही हूँ, आप भी कोई भी कलर कर सकते हैं, ठीक है। तो ये हम रेड कलर भी कर सकते हैं, पिंक भी कर सकते हैं, ऑरेंज भी कर सकते हैं। जो भी कलर, बहुत वैरायटी होती है रोज़ की, तो जो भी कलर आपको पसंद हो आप उसमें कर सकते हैं। ये देखिए मैंने इसमें रेड कलर किया है और बच्चों मैंने ये जो आप डार्क लाइन देख रहे होंगे, आप इस पर ब्लैक भी कर सकते हैं। और मैंने ये पेंसिल से ही की है, जो आउटलाइन की है पेंसिल से ही की है। आप भी पेंसिल से कर सकते हैं या ब्लैक स्केच पेन से भी कर सकते हैं। और ये नीचे लाइट ग्रीन और डार्क ग्रीन दोनों कलर का मैंने इसमें यूज़ किया है। तो ऐसे आपका रोज़ कंप्लीट हो जाता है। तो हमारे टू जो फ्लावर हैं वो कंप्लीट हो गए। First is tulip and second is rose. और अब हम एक थर्ड फ्लावर और बनाएंगे जो कि है हमारा लोटस। लोटस बनाने में भी बहुत सारे बच्चों को बहुत प्रॉब्लम आती है, तो इजी स्टेप में हम लोटस सीखेंगे। तो लोटस के लिए भी जो फर्स्ट स्टेप है वो स्टार्ट करते हैं। ये लोटस का जो फर्स्ट स्टेप है, सबसे पहले एक वाटर ड्रॉप की तरह हमने यहाँ पे ड्रॉ की है, ठीक है। या फिर इसमें भी आप कोशिश कीजिए कि जैसे हमने एक यू बनाया और ऊपर उसके हमने उल्टा वी बनाया, बस उसके लिए हमारा ये जो मिडिल पेटल है हमारे लोटस की वो रेडी हो गई। तो इसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब इसके बाद आती है इसकी नेक्स्ट पेटल्स की बारी, जिसमें बच्चों को बहुत प्रॉब्लम आती है लोटस बनाने में। तो एक सिंपल सा मेथड है, देखिए सेंटर लाइन, सबसे पहले हम अपने इस पैटर्न को सेंटर लाइन लेंगे। अब इस सेंटर लाइन से डॉट डॉट करके बाहर की तरफ ऐसी ही सेम पेटल और डॉट डॉट करके बाहर की तरफ बनाएंगे। फिर, फिर हम इसी सेंटर लाइन से डॉट डॉट करके और थोड़ा सा नीचे की तरफ जाती हुई बिल्कुल ऐसी ही पेटल बनाएंगे। फिर इसी सेंटर लाइन से डॉट डॉट करते हुए नीचे की तरफ हम ये पेटल बनाएंगे, ठीक है। थ्री पेटल्स हमारी तैयार हो गई इधर, यही हमें इधर करना है। तो बच्चों मैं डॉट डॉट करके इसलिए कहती हूँ कि जब आप पेंसिल को ऐसे चलाएंगे तो बहुत डार्क हो जाती है और सही से भी नहीं चलती। तो जब हम इरेज करते हैं तो हमारी पेंसिल के मार्क्स हमारे पेपर पे आ जाते हैं, जो कि अच्छे नहीं लगते। छोटे बच्चे अक्सर डार्क पेंसिल, प्रेशर के साथ पेंसिल यूज़ करते हैं, तो उसको पूरा प्रेशर अपना पेंसिल पे लगाते हैं, वो लाइट पेंसिल नहीं चला पाते। कोई बात नहीं, आप प्रैक्टिस करेंगे तो आपको आ जाएगा। अब इधर से, इधर से भी हम इसी सेंटर से dot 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 करते हुए ये पेटल बना रहे हैं। फिर यहीं से डॉट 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 करते हुए ये पेटल बना रहे हैं। थर्ड पेटल भी कंप्लीट पेटल हमने बनाई है, देख रहे होंगे आप। अब इसको कैसे फाइंड करना है, है ना। उसको अब इन डॉट्स के ऊपर ये पेटल हमारी यहाँ तक। अब इसका जो एक्स्ट्रा पार्ट है, जैसे ये एक्स्ट्रा पार्ट है, ये हमको नहीं डार्क करना है। इसका जो एक्स्ट्रा पार्ट है ये हमको डार्क नहीं करना। अब सेकंड पेटल हमारी इसके बाहर से शुरू होती है ना, ये, और इसी पे चलाते हुए यहाँ, फिर हमको ये सब इरेज कर देना है। ऐसे ही थर्ड, थर्ड पेटल में भी यहाँ से चलाते हुए यहाँ। ठीक है बच्चों, I hope आपको समझ आया होगा और आप थोड़ा इजी भी लग रहा होगा। आप ट्राई कीजिए, कोई बात नहीं, एक बार दो बार ट्राई कीजिए और स्टेप्स में ही ट्राई कीजिए तो आराम से बनेगा। और उसको ये नहीं सोचना है कि हमसे नहीं बन रहा है, हमेशा सोचिए कि हम कर सकते हैं। जब भी आप सोचेंगे हम कर सकते हैं तो जैसा भी हो आप कर पाएंगे। अगर आप पहले ही सोच लेंगे कि नहीं हम नहीं बना पाएंगे तो आप नहीं बना सकते। ये देखिए सेकंड पेटल भी हम इधर से ऐसे ही करते हैं। हमेशा आपको यही सोचना है कि हम कर सकते हैं। ये देखिए बच्चों, अब थर्ड स्टेप हमारा आ गया। तो मैं चलिए फिर से एक बार हम रिवाइज, रिवाइज करा देते हैं आपको। फर्स्ट स्टेप, फर्स्ट स्टेप में हमने एक टीयर ड्रॉप जिसे कहते हैं वाटर ड्रॉप की तरह हमने बनाया। फिर उसके बाद सेकंड स्टेप, सेकंड स्टेप में हमने, मैंने आपको बताया कि हमें इसकी एक सेंटर लाइन लेनी है और यहीं से डॉट डॉट करके हमें ये पेटल्स बनानी है। पेटल्स हमें ओवरलैप करके बनानी है और उसके बाद जो लाइंस हमें चाहिए उनको हमें डार्क करना है और बाकी एक्स्ट्रा लाइंस को हमें इरेज कर देना है। और इसके बाद हमें ये हमारा थर्ड स्टेप मिलेगा। आप थर्ड स्टेप में देख रहे होंगे आप इसकी पेटल्स और नीचे मैंने इसमें ये और ऐड कर दिया है। तो ये जब हम ऐड करेंगे नीचे की पेटल्स तो इसका भी सेम पैटर्न होगा और उसके बाद एक छोटी सी स्टेम भी। अब हमारा आता है फोर्थ स्टेप। फोर्थ स्टेप में आप देखिए मैंने क्या ऐड किया है, सारे बच्चे देख पा रहे होंगे, हमने इसमें वाटर और इसकी एक लीफ भी ऐड कर दी है। तो बच्चों ये देखिए नीचे जहाँ से हमारी छोटी स्टेम, ये स्टेम जो है हमें बहुत लंबा नहीं बनाना है, छोटा ही बनाना है और इसको यहाँ पे ऐसे कर देना है। और उसके बाद पेटल, ये जो, अ, जहाँ पे हमारी स्टेम ख़त्म कर दी है हमने, यहीं से पेटल्स की जो ये देख रहे होंगे आप लाइंस, ये शुरू हो रही हैं। अनइवन आप कैसे भी बना सकते हैं, पेटल जो होती है लो, ये लोटस की ऐसे गोल भी बना सकते हैं, ठीक है, और थोड़ा सा ऐसे कर्व करते हुए भी बना सकते हैं। और उसके बाद आते हैं हमारा वाटर, नीचे हमने वाटर बना दिया। उसके बाद आती है कलरिंग की बारी। तो बच्चों आप इसमें अपने पसंद के कलर कीजिए। अब जैसे मैं स्केच पेन से इसमें कलर करने जा रही हूँ, स्केच पेन से भी आप कलर कर सकते हैं और मैं पेंसिल से भी। स्केच पेन से कलर करने के लिए मैं इसमें थोड़ा पिंक कलर करने की सोच रही हूँ।
पिंक कलर तो मेरे पास नहीं है, हम ऑरेंज कलर कर रहे हैं। तो जब हम लोटस में कलर करते हैं उसमें भी हम प्लेन फ्लैट कलर भी कर सकते हैं और थोड़ा सा शेडिंग के साथ। देखिए मैं सिखाती हूँ आपको लाइंस से ही, जैसे हम नीचे से यहाँ से मिला के ऐसे कलर करेंगे और छोड़ देंगे, ऐसे करेंगे और छोड़ देंगे, ऐसे करेंगे और छोड़ देंगे, ठीक है। ये ऐसे करने की कोशिश करेंगे। ये देखिए, और ऐसे ही अब हम ऊपर से करेंगे। तो आप ऐसे भी कर सकते हैं, पूरा फिल भी कर सकते हैं। छोटे बच्चे, थर्ड के बच्चे अगर ऐसे नहीं कर पा रहे हैं तो पूरा फिल करके कीजिए। और फोर फिफ्थ के बच्चे, फिफ्थ के बच्चे ट्राई कर सकते हैं थोड़ा शेड करने की। दो कलर भी ले सकते हैं हम इसमें, नीचे लाइट कलर, ऊपर से डार्क कलर, ठीक है, ये भी कर सकते हैं। अब जैसे ऊपर से डार्क कलर के लिए मैं ये रेड कलर ले रही हूँ, ऊपर से डार्क कलर के लिए जैसे हमने इसकी आउटलाइन कर दी। और फिर उसके बाद हमने ऊपर से डार्क कलर ले लिया, ठीक है। ऐसे भी आप लोग बना सकते हैं। थोड़ा थोड़ा नीचे भी रेड लगा देंगे। ऐसी पेटल्स भी आप बना सकते हैं। ये देखिए मैंने सभी पेटल्स को कलर कर लिया है। अब नीचे वाले पार्ट में हम कलर करते हैं, तो ऐसे ही हम ग्रीन कलर करेंगे इसमें लाइट और डार्क की शेड लगाते हुए, तो ये हमारा लोटस कंप्लीट हो जाएगा। ये देखिए बच्चों, मेरा फ्लावर जो है वो कंप्लीट हो गया है। ये हमने आज थ्री फ्लावर्स को बनाया। आप तीनों भी बना सकते हैं और इनमें से जो आपको अच्छा लगे या जो इजी लगे ट्राई कीजिए। सब इजी हैं, जब आप ट्राई करेंगे तो ज़रूर बना पाएंगे। ये लोटस बन गया है, ये हमारा ट्यूलिप और ये हमारा रोज़। तो हमने ऐसे थ्री फ्लावर आज बनाने सीखे हैं। तो आप उनको घर में अपनी drawing फाइल में या किसी भी पेपर पे ज़रूर बनाइए। फिर नेक्स्ट जब भी हमारी क्लास होगी तो इन फ्लावर्स को हम कार्ड पे कैसे यूज़ करेंगे हम वो बताएंगे। इसलिए ओके बच्चों, thank you.